हेलो गाइस, आज की diy वीडियो में मैं इस वेस्ट फैब्रिक से बनाने वाली हूँ बहुत ही क्यूट सी hairbow clip. के लिए मैं सबसे पहले इस लेंथी से फैब्रिक को टू पार्ट्स में डिवाइड कर दूंगी, क्योंकि दोनों ही पार्ट्स से मैं इसके बनाने वाली हूँ टू डिफरेंट टाइप की हेयर एसेसरीज। तो इसके लिए सबसे पहले फर्स्ट पार्ट मैंने लिया है, इसको मैं उल्टी साइड से आप देख सकते हैं यहाँ से मैंने डबल किया है और मैं यहाँ से स्टिचिंग शुरू कर दूँगी। मैंने ये स्टिचिंग अभी आपको दिखाने के लिए हाथ से की है, अदरवाइज़ मैंने मशीन से करी है। आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं जो आपको कंफर्टेबल हो। पूरी सीधी लाइन में यहाँ पर स्टिचिंग करनी है और मैंने इस तरीके से इसकी स्टिचिंग कर ली है। फिर मैंने कॉर्नर से, जो इसका वन साइड कॉर्नर है, क्योंकि दोनों साइड इसके ओपन रहेंगे, तो मैंने वन साइड में इस तरीके से सेफ्टी पिन को यहाँ कॉर्नर पे इसके अटैच किया है और आप देख सकते हैं जो इनर साइड है वहाँ पर मैं इसे पुश कर रही हूँ, जिससे ये सेकंड साइड से जब बाहर आएगा तो ये हमारा फैब्रिक जो है ये पूरा फ्लिप हो जाएगा। और उसके बाद जो इसकी, अ, अ, क्लीन वाली साइड है, सीधी साइड है, वो ऊपर की साइड आ जाएगी। तो मैं इसको इस तरीके से फ्लिप करने के लिए फैब्रिक में इंसर्ट करती जा रही हूँ। इसी प्रोसेस से मुझे ये पूरा कंप्लीट करना है। इसकी लेंथ बहुत ज़्यादा नहीं है, बट इसकी जो आप देख सकते हैं चौड़ाई है इतनी है कि आराम से इसको फ्लिप कर सकते हैं। आप कोई भी पिन वगैरह और बड़ी पिन यूज़ कर सकते हैं। फिर ये दूसरी साइड से जब इस तरीके से मैंने निकाला तो ये पूरा फ्लिप हो गया है और ये आप देख सकते हैं क्लीन वाली साइड ऊपर की साइड आ गई है। अब मैं एक बार इसको इस तरीके से दबा के इसको थोड़ा प्लेन सा कर लूँगी। अब इसको मैंने सीधा रखा है। फिर आप देख सकते हैं इस तरीके से क्रॉस की शेप में मैं इसको इस तरीके से पहले रख रही हूँ और फिर इसी से मुझे बो बनाना है। नीचे की साइड से ऊपर की तरफ को मैं इस तरीके से इसको आपस में जोड़ूंगी। अब नीडल और थ्रेड की हेल्प से मैं इस बो को सिक्योर कर लूँगी, जिसके लिए मैंने पहले नीडल को इसमें इंसर्ट किया है। फिर मैंने फोर टू फाइव टाइम इसको राउंड में इस तरीके से करके यहाँ पर एक नोट लगाया है। दो से तीन नोट आप लगा दें, अच्छे से सिक्योर हो जाएगा और बो आपका कंप्लीट हो जाएगा। अब नेक्स्ट प्रोसेस के लिए बो कंप्लीट करने के बाद हमें इसमें ना थोड़ा सा इसको इन्हेंस करना होगा, जिसके लिए मैं इसमें ना पर्ल अटैच करने वाली हूँ। ज़्यादा मैं इसको हैवी सा नहीं बनाऊंगी, बहुत क्यूट सा जैसे कोरियन टाइप के होते हैं ना हेयर एसेसरीज, कुछ वैसा ही बनाऊंगी। तो मैंने मिडल में फिर से नीडल इंसर्ट की है और फिर मैंने एक लिया है बड़ा सा पर्ल। फिर मैंने इसको राउंड शेप में इसको एक घुमाना शुरू कर दिया है, लेकिन पर्ल के बार बार ये मिडल से ले जाकर मैं नीडल को इस तरीके से राउंड कर रही हूँ और अच्छे से तीन चार बार मैं सिक्योर कर लूँगी। और इसके बाद सिक्योर करने के बाद मैं यहाँ भी नोट लगा दूँगी, क्योंकि बिल्कुल भी नोट नहीं छोड़नी है कहीं पर भी, तीन चार बार अच्छे से सिक्योर होना चाहिए। अब वो कंप्लीट करने के बाद अब हम इसके बॉटम को थोड़ा सा चेंज करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर कटिंग की है कुछ इस तरीके से, और ये दोनों ही साइड में कटिंग करने के बाद ये बो का शेप थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। और इसको मैं ना स्टिक करूँगी, ना कि मैं स्टिच करूँगी। तो मैं स्टिक करने के लिए यहाँ पर बी सेवन थाउजेंड ग्लू ले रही हूँ और यहाँ पर कॉर्नर पे एक लाइनिंग की तरह से मैं इसको स्टिक करती रहूँगी, क्योंकि अगर मैं इसे स्टिच करूँगी तो ना वो फिनिशिंग नहीं आएगी। तो मैं इसीलिए इसको ईजी करने के लिए यहाँ पर ये इस तरीके से स्टिक कर रही हूँ। इस बो को बनाने का प्रोसेस बहुत ज़्यादा इजी है। अब मैं इसके बैक साइड में ये एलिगेटर क्लिप को अटैच करूँगी, जिसके लिए मैंने हॉट ग्लू गन ली है और इस पर मैंने इस तरीके से ये ग्लू लगाया है। और अब बैक साइड में मैं इस तरीके से स्टिक कर रही हूँ। थोड़ा सा मैंने इसे प्रेस करके रखा, फिर मैं इसको डबल सिक्योर करूँगी क्योंकि जो ग्लू गन होती है ना वो इतना ज़्यादा अच्छे से नहीं चिपकती, या तो आप इसमें कोई अच्छा सा ग्लू और भी यूज़ कर सकते हैं। बट मैंने ये हॉट ग्लू गन यूज़ किया, आप कोई भी फेवी बॉन्ड या फिर और अदर जो भी आपके पास हो स्ट्रॉन्ग ग्लू वो यूज़ कर सकते हैं। मैंने ये थ्रेड की हेल्प से और सिक्योर कर लिया है। मैंने इसको भी थ्री से फोर टाइम में यहाँ पर इस तरीके से राउंड एंड राउंड करके यहाँ नोट लगा ली है अच्छे से। इसमें आप एलिगेटर क्लिप भी लगा सकते हैं या अदर कोई भी आपके पास क्लिप अवेलेबल हो वो आप अटैच कर सकते हैं, जो भी आपके पास हो आप उस अकॉर्डिंग देख सकते हैं। तो ये मेरा hairbow रेडी हो गया है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे नेक्स्ट आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।